बाच्पा की पूर्वजिना अधियक्षभा अखिल भार्दी ब्रामर्ट सभा के प्रदेश अधियक्ष ने और एया सदर कोथबाल पर लगाए गंभीर आरूम नमस्कार में हूँ आपके साथ देशाली और आप रेक रहे हैं के पिपे बेर्देश बीजेबी की पूर्वजिना अधियक्षभा अखिल भार्दी ब्रामर्ट बहासभा के प्रदेश अधियक्ष ने और एया सदर कोथबाल पर गंभीर आरूम लगाते हुए पिसे शिकायत की और एया कोथबाल के सरह से एक वर्गेर दिशेश को निशाना बनाए हुए हैं और अपराधियों को बढ़ावा दिये हुए हैं साथ ही गे भी आरूम लगाया कि कई मामलों में और एया पुलिस की भूमिका संदेग भी रही है कोथबाली की शिकायत पहले भी कानपूर आईजी से लेकर रुख्यमंतरी पोर्टल पर की जा चुकी है लेकिन अभी तक कोई कारिवाही नहीं हुई है जिस पर आज बीजेपी के संगटन के साथ मिलकर लोगों ने एस्पी से शिकायत की जिस पर एस्पी और एया विशेख वर्मा ने कारिवाही का भनूसा दिया उत्रबरदेश में बीजेपी की सरकार आई तो जहां प्रदेश में अपरादियों में खौफ और इंकाउंटर का डड़ देखा जा रहा हैं और अपरादी खुद सरेंडर होते जा रहे हैं लेकिन वही इसके विपरेत और राया में अप राधियों के होसले बढ़ रहे हैं। लेकिन विपरेत और राया में अप राधियों के साथ कुछ लोगों का जमीनी विवात चल रहा था। विश्नु के बेटे को बुरी तरह पीटा जब पीडित थाने गया तब उसकी FIR नहीं लिखी गई। और जब विश्नु अवस्ती बेटे को ट्रीटमेंट कराने के बाद थाने पहुचते हैं तो उनसे कहा जाता है कि आप F.I.R की कौपी शान को ले लेना। यहीं कोतवाली और रहिया ने विश्नु अवस्ती के प्रातना पत्र पर आने का इंतिजार क्यों किया। और विवक्षी का मामला दर्श क्यों नहीं किया वज़ा कुछ भी रही हो विश्नु अवस्ती के प्रातना पत्र देने के बाद ही मामला दर्श किया जाना सवाल तो खड़ा कर रही रहा है। वहीं दूसरे मामले में एक शक्स को बस ने टकर मार दी जिसकी भी अफायार नहीं दर्श की गई। इशारे मिलते देख रहे हैं। बात में जब मेरे दुआरा मुकदमा दर्च कराने का अपरातना पत्र दिया गया, तो कोतवाल ने आरोपी की ओर से मेरे मुकदमे में पहले उल्टा मुकदमा मेरे ऊपर लिखवा दिया, लेकिन आज तक विपक्षी आरोपी के खिलाफ कोई कारिवाही नहीं हुई। हमने कानपूर आईजी से भी शिकायत की है और मुख्यों मंतरी पोर्टल पर भी शिकायत की है जिसके बाद आज फिर एक बार एस बार एस पी ने जल दिजाज कर कारिवाही ठीक निरा अवस्ति जी की विश्णु प्रकास अवस्ति के विश्णु कुमार अवस्ति के प्लाट का खाली कराना और उसके बाद पडोसियों द्वारा उनका उत्पीनन करना उनका गेट गिरा देना मीटर काट लेना उनका टटर जला देना उनके लड़के को तालाप के अं सब्सक्राइब और इनकी बाद में लिखी गई और आध तक कोई करवाई निकी गई किवल एक मामला नहीं है रजोल दीक्षित उपर सो बस वालों ने तक्कर मार दी और वो गिरें बचके किसी तरह ने ऊपर टड़ा देते तो उनकी फाइब दुरगटना की भी निकी गई ब तक कितना नहीं यहीं पर्ड़ा कि भी पहले टो नंसे बात करनी थी आज उनसे बात कि है उसके बाद पर बात करें हैं प्रदेश मैं बाजपा की सरकार रहे उसी को ठीक करने के लिए हम लोग बात कर रहे हैं कि यह लोग दुनिरंग को सद्धिकारी हैं और इस तरह का भेदबाव करके और यह मकाम कर रहे हैं उनके विरुद्ध करवाई होनी चाहिए उनको अटाया जाना चाहिए और हमारी सरकार पूरी तरह से निस्पक्ष रूप स को सब चलाने वाले ऐसे तमाम लोगों के आधार पर सब काम होंगे यह नहीं होने दिया जाएगा कप्तान साहब से मिलने आए हैं क्या बुरा मामदा है नगर में पिछली कुछ समय में कुछ इसी घटनाई हुए जिसमें वर्ग विसेस के लोगों को निशाना बनाकर उनके साथ अपरादे करत किये गए और उनके दौरा पुलिस में सिकायत करने पर भी अपरादियों को सर किया कहा है कि एक दूसरी गटना एक वकील अध़कता हमारे शुकला जी एंसु शुकला उनके घर पर चड़के कुछ लोगों ने मार पीट की थी और उसके संबन्द में एफ और इया थाने में कराई गई थी परंतु पुलिस दौरा उनकी अभिक्तों की ग्रफतारी भी न कराया और उनने में आश्राशन दिया है कि उन सारे प्रकणों के संब्द में प्लिस इंस्पेक्टर की कारपडाली को देखते गए भी सी उ महुद्या स्वयम जाकर पिडित पच्छों से बेंट करेंगे और अब एक्टों से मिलने आए हैं क्या है पूरा मामला मेरे पुतर की अब ठीक है आप सामको तहरी ले लेना और मैं बच्छे की अग्मी रादफ होने क्वजे से सहफ़ी चला गया मालूम हुआ कि उन्हों मेरे बच्छी को बुला करके अन्या तिक्ता कलाब लेते हुए और उन्होंने बच्छी को मुकदमा 27 पर लिख दिया और मेरा मुकदमा पर लिखा जाल कि इस संबंद में आपने जो है को पाल से बात नहीं की कि ऊथा कि जानी इसकी संदर मैं मैंने मानी मुकमंत्री जी को इंस्पक्टर की इसकारवाई की समदर में गलब करवाई के अंदर मैंने पोर्टर पर शिकाइद दर्ज कर आई और मैंने आई जी महुदे कानपर जोन को भी इंफार्मिशन इस्टी पोष्ट के दारा दोनों लोगों को भी तो इसमें आप कफ्तान साफ से क्या चाहते हैं कि अबित्तों की तत्काल गरतारी होनी चाहिए बलकि गरतारी नहों कर कि पुलिस उनको सरक्षर भी है उनका मनुवल इतना बढ़ गया वो आई दिन घेरते हैं मेरे बच्चों को पर टेक करने के लिए धंक्या देते हैं